किसान भाइयों राम राम, स्वागत है आपका चैनल Organic Farmer में। मैं हूं आपका किसान दोस्त Nitin kajla. और भाई आज मैं कहीं ना हरियाणा में हूं ना राजस्थान में हूं, आज हूं मैं गांव भटीपुरा में, अपने ही घर में। मेरे चाचा जी का ये मकान है और ये इनका गन्ना है। ये हमारा विशाल भाई है, अभी आपको मिलवाऊंगा। आप देखो भाई, ये बताओ मुझे इस गन्ने में क्या कमी है, कमेंट करके ज़रूर बताना कि गन्ने की कमी या हाइट। और ये गन्ना है एकदम परफेक्ट, कैसे ये ऐसा परफेक्ट हुआ और क्या कारण रहा इसका, कितने कट्टे इसमें DAP के लगे, कितने UREA लगा, कितना जिंक फास्फेट, कितना पोटास, सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, तब जाके ये इतने विशाल का ये गन्ना विशाल ने तैयार करा है। तो मैं आपको दिखाता हूँ पहले तो देखो भाई, ये देखो आ, मकान है चाचा जी का, ये जतिन, ये भाई विशाल से पूछेंगे इसके बारे में। और इसका जो गन्ने की इतना अच्छा गन्ना होने का राज मैं आपको बताता हूँ। राज है ये हमारा पशुधन। तो यहाँ पे क्या है कि ये घेर में करीबन एक डेढ़ बिस्सा जगह खाली है, तो इसको विशाल क्या करते हैं, इसमें चाची जी भी मदद करती हैं, चाचा जी भी, दोनों भाई लग के करते हैं। तो इसमें अपनी साग सब्जी वगैरह इसमें ये करते रहते हैं। तो पिछले साल विशाल को सूझी के इसमें भैया जी गन्ना बो के देखेंगे, आप तो जैविक गन्ना करते हो तो आप बताते रहियो। अब मैंने जो बताई सताई वे तो इन्होंने स्प्रे स्प्रे की इन्हें कुछ ज़रूरत पड़ी नहीं, लेकिन मेन चीज़ जो रही वो ये जो पशु जो नहलाते हैं ये, और जो इनका मूत्र है वो सब इस नाली और उस नाली के माध्यम से इसमें जाता है। जैसा विशाल बता रहे थे कि इसमें वैसे खुला पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती, इसी पानी से इसकी पूर्ति होती रहती है। और कलर देख लो भाई कितना शानदार है, साथ ही साथ बेहतरीन गन्ना है। ये 238 है, मेरे 238 में बहुत ज़्यादा टॉप बोरर भी आया हुआ है, इसमें बिल्कुल भी कहीं पे भी टॉप बोरर भी नहीं है। तो विशाल भाई से पूछेंगे कि भाई कैसे कैसे उन्होंने करा और किस तरह से ये इतनी अच्छा उत्पादन इसका गन्ने का ले पाए। मोटा मोटी अगर मैं नीचे से ऊपर तक फित्ता लगाऊं तो 15 फुट से कम नहीं है, और जिस टाइम ये कटाई पे आएगा 13-14 फुट का इसमें तैयार गन्ना रहेगा। तो क्या विशाल की योजना है इसके बारे में, कैसे उसको ये मन में आया, गन्ना किया, किस तरह से हुआ, इसकी पूरी जानकारी विशाल से लेते हैं। तो विशाल भाई ये बताओ, ये गन्ना आपने कब लगाया था, कब इसका पौधा काटा था और कौन सी ये वैरायटी है?
भाई नमस्ते।
नमस्ते भाई।
भाई ये गन्ना काटा था हमने मार्च में, अ, मार्च के पहले हफ्ते में, और हमने ये बीज तैयार करा था अपने घर का ही।
अच्छा ठीक है। अच्छा, खेत के लिए बीज आपने यहाँ तैयार करा था, ठीक है।
जी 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 जी। तो हमने इससे बीज लगाया तो लगभग लगभग इसमें हमारा चार बीघे का बीज और तीन चार पुली भी बची थी।
हम्म हो गया, मतलब चार बीघे का मतलब हो गया चार चौक सोलह, लगभग अट्ठारह बीस कुंटल हो गया भाई इसमें तो एक सवा हिस्से में है।
जी जी। जी जी भैया।
बहुत बढ़िया। ऐसा ही था पौधा भी, पौधा मुझे लगा इससे भी ठाड़ा दिखे था, लेकिन पेडी भी भाई कमाल की हो रही है।
पौधा इससे भी ठाड़ा था भैया। जी जी।
अच्छा मुझे बताओ इसमें खाद क्या क्या दिया आपने, कैसे कैसे करते हो?
भैया जी खाद वाद तो हमने जैसे आप ही से पूछ के लगाई शुरू में तो खाद तो हमने गहरा नहीं इसमें कुछ भी, गोबर ही था हमारा तो गोबर ही डालते थे।
हाँ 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 ठीक है, गोबर डाल दिया इसमें जुताई से पहले, जुताई में गोबर मिला दिया, फिर मूत्र उधर से उसमें से आ गया, पानी आ गया, ठीक है।
हाँ जी हाँ जी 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 जी। जी मूत्र आता था जी।
और कोई कीड़ा वीड़ा के लिए कुछ करना पड़ा इसमें?
इसमें भैया कीड़ा वीड़ा कुछ नहीं लगा।
कारण क्या हो सकता है इसका कि इसमें कीड़ा नहीं लगा?
शायद जैविक और गाँव से दूर जी जी जंगल से दूर।
हाँ मतलब खेतों से, जंगल से दूर है तो कीड़ों को पता ही नहीं चला कि कहीं ईख गांव में भी कहीं ईख बुरी है।
जी। जी जी।
बहुत बढ़िया भाई, बहुत ही बढ़िया गन्ना हो रहा है भाई। मैं दिखाऊं आपको किसान भाइयों, ये देखो यहाँ से मेढा चला है और मोटा गन्ना, अच्छा मजबूत गन्ना, लंबी पोरी है। और आज की डेट में इसमें कम से कम बारह फुट गन्ना तैयार है और पंद्रह सोलह फुट जो है पूरा हाथ ठाना पड़ रहा है मुझे, तब भी मैं ऊपर तक नहीं पहुंच पा रहा। पंद्रह सोलह फुट इसमें अगोले समेत गन्ना तैयार है। तो भाई अब इसका क्या करोगे? अब पहले तो बीज ले लिया, अब का क्या विचार है?
भैया जी हमने लिया था आपके यहाँ से गुड़, गुड़ और शक्कर दोनों ली थी, तो ऐसा स्वाद हमें अभी तक नहीं मिल पाया।
हाँ हाँ,
जी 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 इसका गुड़ बनवाने की सोच रहे हैं भैया कि खुद भी खावें और थोड़ा बहुत तुम्हें भी खिलावें अब की बार।
अच्छा ये बात, तो अब का गुड़ बनेगा। बहुत बढ़िया। हाँ हम भी खावें और रिश्तेदारों को भी खिलाया जावे, उन्हें भी पसंद आवेगा यो।
जी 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 जी
बहुत बढ़िया। अच्छा जैसे इसमें आप पहले धान वगैरह की भी करते रहे हो, तो धान भी हमेशा रिकॉर्ड तोड़ ही पैदा हुई इसमें।
जी। धान भैया इसमें लगभग एक कुंटल हो जाता था हमारा, उन्नीस धड़ी या बीस धड़ी धान हमारा हो जाता था इसमें।
बहुत ही बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। हाँ किसान भाइयों मैं आपको बताऊं, मैं लगभग पाँच छः महीने पहले मैंने एक लेख पढ़ा था, किसी का नाम ध्यान नहीं आ रहा, उसमें चर्चा थी ये कि खलिहान के बगल में हमारा मकान और वहीं हमारी पशुशाला हो, तो उसमें फ़ायदा ये गिनाया था कि पशुओं का जो नहलाने का जो पानी होता है उसमें का बहुत ताकतवर उसका असर बताया गया खेती में, जो पशु के नहलाने का है। तो नॉर्मली सारा पानी आप इसी में पहुँचाते हो, अलग से भी समरसेबल से थोड़ा बहुत पानी देना पड़ता है इसको, जैसे गर्मी के दौरान है आपको देना पड़ा, ठीक है।
जी। कभी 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 कभी। जी गर्मी के दौरान।
तो आप ये कह रहे हो कि इसमें कभी भी आपने किसी तरह का कोई केमिकल या फर्टिलाइजर यूज करने की जरूरत नहीं पड़ी आप?
नहीं भैया अभी नहीं लगाया हमने।
भाई बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई विशाल, बहुत अच्छा गन्ना आपका। और अच्छा इसमें नलाई गुड़ाई का क्या शेड्यूल रहा, कुछ बताओ उसके बारे में।
नलाई भैया हमने एक नलाई दी है इसको।
अच्छा
जी खुदाई हमने इसको नहीं दी।
अच्छा, केवल एक नलाई, घास तो ना भाई बिल्कुल भी इसमें?
जी। नहीं जी नहीं।
मतलब ये वाली बात है कि घर की नलाई है ना, एक नलाई भी चार के बराबर होती है।
हाँ जी। जी भैया।
सही बात है, किसी ने सही कहा कि अपने हाथ की नलाई तो एक भी चार के बराबर हो, मजदूर तो ऊपर ऊपर खुरपा घुमा के चले जा।
और नलाई भी भैया हमारी मम्मी जी ने दी है इसमें।
बहुत बढ़िया भाई, चाची जी को भी बधाई कि इतना अच्छा जो ये गन्ना इन्होंने तैयार किया। और वाह क्या गन्ना है भाई, वाकई में जी सा आ गया। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया विशाल भाई, बहुत बहुत बधाई आपको।
शुभकामनाएं कि आपने इतना बढ़िया ये गन्ना तैयार किया, तो बहुत बढ़िया गन्ना उगाया आपने, आपको बहुत बहुत बधाई विशाल भाई। और किसान भाइयों, विशाल भाई को आप फटाफट से कमेंट में बधाई देनी शुरू करो, शुभकामनाएं दो।
जी भैया।
इन्होंने एक अच्छे कार्य का पुनीत कार्य ये किया और बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट है यार, क्या शानदार रिजल्ट है। मैं बार बार मतलब नज़र इसी पे जाती है, मेरा आना कम हो जाए, जतिन आता रहता है, उसने बताया कि विशाल भैया कहीं बहुत बढ़िया हो रहा है, वीडियो बनाने लायक हो रहा है, तो मैं कहा चलो भाई बहुत ही बढ़िया।
हम्म, जी।
खैर चलो आ, तो साथियों वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। जल्दी मिलेंगे ऐसी ही किसी और अगली वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।